मैंने जीने के लिए सारी संपत्ति बेच दी, गंभीर बीमारी है,जिंदा रहने के लिए पैसे चाहिए, shagufta ali ने मांगी मदद। नमस्कार, 108 United news channel lead India में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आरती दुबे। जी हाँ दोस्तों, कोरोना काल में कई कलाकार ऐसे रहे जिनकी आर्थिक परेशानी की खबरें सामने आई। इस फेहरिस्त में एक नाम लोकप्रिय एक्ट्रेस shagufta ali का भी शामिल हो रहा है। हालांकि उनकी आर्थिक तंगी की वजह कोरोना काल नहीं है, बल्कि काफी पहले से वह कैंसर जैसी गंभीर बीमारी का सामना करने के साथ आर्थिक तंगी से जूझ रही हैं। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में 36 साल का सफर shagufta ali दे चुकी हैं। उन्होंने 15 से अधिक फिल्में और 20 टीवी शोज में काम किया है। अपने शानदार अभिनय के बाद भी वह पैसे की कमी का सामना कर रही हैं। उन्होंने इसके लिए लोगों से मदद की अपील की। स्पॉट बॉय की रिपोर्ट के अनुसार shagufta ali ने बोला कि वह बीते 20 साल से बीमार है, उन्हें कैंसर था। अपने इस तीसरे स्टेज के कैंसर का उन्होंने इलाज भी कराया। उस दौरान केवल उनके करीबी दोस्तों को उनकी बीमारी के बारे में जानकारी थी। कैंसर की गांठ का इलाज कराने के लिए उनकी सर्जरी भी की गई थी। shagufta ali ने कहा कि कैंसर का पता चला तो मैं जवान थी, मैंने किसी तरह कैंसर को मात दी। मैं पहली बार मीडिया में अपनी इस बीमारी के बारे में बता रही हूँ। कैंसर की सर्जरी के 17वें दिन पैर की हड्डी के 2 टुकड़े। shagufta ali ने आगे बताया कि कैंसर की सर्जरी के 17वें दिन वह अपने शो की शूटिंग के लिए दुबई चली गई थी। शूटिंग के दौरान उनके पैर में चोट लग गई थी। जब वह अपने पिता को देखने जा रही थी तो उनका गंभीर एक्सीडेंट हो गया था। उनके पैर की हड्डी के 2 टुकड़े हो गए थे। उन्हें स्टील की छड़ी रखनी पड़ी। तनाव के कारण गंभीर बीमारी। वह आगे बताती हैं कि पिछले 6 साल से वह मधुमेह से परेशान है। इस वजह से उनका पैर बुरी तरह प्रभावित हुआ है। तनाव का असर उनके शरीर के कई अंग पर पड़ा है। 17 साल की उम्र से काम किया shagufta ali. मैंने अपनी कार गहने बेच दिया। डॉक्टर के पास जाने के लिए रिक्शा से जाना पड़ता है। मुझे तत्काल पैसे की मदद की जरूरत है। जिंदा रहने के लिए काम करना है। मुझे लगा कि अब बाहर आकर मुझे मदद मांगने की जरूरत है, क्योंकि मेरे पास बेचने के लिए अब कुछ भी नहीं बचा है। shagufta ali पर आर्थिक परेशानी। मैंने लोगों से कर्ज लिया है, मुझे जिसे चुकाना है। मुझे घर की ईएमआई, मेडिकल बिल और अन्य चीजों का भुगतान करना है। कोई भी तब तक इंतजार नहीं करेगा जब तक मेरी आर्थिक हालात ठीक नहीं होती। बता दें कि सिंटा एक्ट्रेस की मदद के लिए आगे आया है। वे शगुफ्ता से बात करके उनकी मदद करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आपको हमारी जानकारी कैसी लगी और आपको क्या लगता है इस बारे में कमेंट में जाकर जरूर बताएं। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी से हम आपसे जुड़े रहते हैं और हमारा मनोबल बढ़ता है। धन्यवाद। भारत माता की जय। वंदे मातरम।
कमेंट जरूर कीजिए, हम कमेंट पढ़ने की कोशिश करते हैं।